Hello Student, आज इतलास में हम पढ़ेंगे SENSORS and SAMPLE METHOD यानि कि SENSORS and SAMPLE METHOD क्या है इसके बारे में आज पूरा हम डिटेल में पढ़ेंगे तो उसको पढ़ने से पहले सबसे पहले आपको ये जानना है कि यूनिवर्स और पॉपुलेशन क्या होता है तो यूनिवर्स और पॉपुलेशन से तात पर रहे हैं यहाँ पूरे ब्रहमान से नहीं है यहाँ पॉपुलेशन सिफ उसी को कहते हैं जिस जीज के बारे में हमें डेटा क्लिक करना उसकी पूरी जो संक्या होती है उसी को हम पॉपुलेशन या यूनिवर्स कहते हैं एग्रिगेट ऑफ आइटम्स तू बी इस्टेडी पॉर एंवेस्टिगेशन अकारिंग तू एसी रोसांडर एपॉपुलेशन इस तू टू टोटैलिटी ऑफ अब्जेक्ट अंडर कॉंसाइड्रेशन यानि की पॉपुलेशन वह होता है जिसमें हम तोटली हर चीज का कॉं केट कवरिंग एवरी आइटम आफ युनिवर्स रिलेटिंग टू प्रॉब्लम अंडर मेथर इन्वेस्टिगेशन यानि की सेंसर मेथर में हम अपने युनिवर्स के हर चीज का डेटा कलेक्ट करते हैं कवर करते हैं हर एक आइटम का जैसे एकर कह दिया जाए कि क्लास 10 के हर एक स्टुडेंट की एक्यूरेट हाइट का डेटकलेक्ट करना है तो मैं यहाँ पे हर एक तुदेंट को बुला बुला कर सबका मीजर करूंगी सबके हाइट का मीजर करूंगी और डेटा लिखूंगी तो जैसे कि हर एक का अगर data collect करना हाइट का तो सबकी data को मिजर करकर के बारी बारी उसको लिखना पड़ेगा तो इसलिए कहते हैं उसी को कहते है sensor method जैसे हर चीज का बारे में एकड़म exact data collect करना तो आहिए अब देखते हैं कि sensor method कहां कहां suit करता है यानि इसकी suitability कहां कहां पे है small size of population यानि कि छोटी population में suit करता है जैसे for example माल लीजिए अगर मुझसे कहा जाए कि 10th class की student की सारे student की height का data click कीजिए तो अब यहां पे जरूरी तो नहीं है ना कि हर student की height एकड़म बराबर हो किसी की थोड़ा जादर किसी की थोड़ा कम तो हो सकती है तो मैं अगर 10 का कहा जाए तो मैं हर एक बच्चे की height का measure करके data collect कर लूँगी लेकिन अगर मुझसे बोला जाए कि पुरे स्कूल का LKG2 12 class के student का data collect कीजिए height का कि सब बच्चों की height कितनी है तो यहां पे बहुत जादा मुश्किल हो जाएगा sensor method को use करना इसलिए यह large size population पे suit नहीं करता है यह हमें से small size of population पे ही suit करता है second है diverse item in population यानि कि अलग-अलग data collect करने में population का अलग-अलग data collect करने में यह suit करता है तीसरा है requirement of intensive examination जैसे अगर किसी चीज़ का एकदम accurate data collect करना हो एकदम data accurate हो मगर अगर कहा जाए कि इदम बच्चों की height दम सही आनी चाहिए तो हम आपे sensor method को ही use करेंगे तभी तो सबकी height side से आएगी एकदम accurate होगी इसलिए कहा गया है requirement of intensive examination एकदम गहन पर इच्छा करने पड़ेगी हर data को collect करने के लिए चौता है high degree of accuracy यानि कि एकदम accuracy यानि सुद्धता होनी चाहिए अगर कहा जाए कि हमारा data एकदम सुद्ध हो तो हम वहाँ पर sensor method को use करेंगे तो आईए अभी इसके merit of sensor method पढ़ते हैं sensor method reliable होता है यानि कि एकदम विश्वासनिय होता है इसमें कहीं पर भी जूट नहीं होता है क्योंकि sensor method पर हम हरे चीज का अलग-अलग data collect करते हैं उसके बाद है accurate यह एकदम accurate होता है तीसरा है less bias यानि कि इसमें पक्षताप नहीं होता है चोथा है study of diverse characteristics यानि अगर अलग-अलग data को collect करना है यानि vivid data यानि कि यहाँ पर हर चीज की विश्वासनिया अलग-अलग है और उसकी पर इच्छा करनी है उसका investigation करना है तो हम वहाँ पर sensor method को यूज करते हैं उसके बाद है study of complex information यानि कि अगर आपको बहुत ही जादा कोई complex information को collect करना है यानि कि बहुत ही मुश्किल data है उसको collect करना है तो वहाँ पर आप sensor method को ही यूज करेंगे तब ही आप उसका इगम accurate data collect कर पाएंगे तो उसके बाद हम देखेंगे demirate of sensor method तो पहला है costly यानि कि sensor method में अगर आपको बहुत ही जादा accurate data collect करना है तो आपको वहाँ पर money, time and effort लगाना पड़ेगा तब ही जाकर आप बहुत accurate data collect कर पाएंगे इसलिए sensor method बहुती जादा costly होता है सेकेंड है large man power अगर आपको बहुती जादा accurate data collect करना है तो आप sensor method का जब यूज करेंगे तो वहाँ पर large man power होना चाहिए जब तक आपके पास large man power नहीं होगा आप accurate data collect नहीं कर पाएंगे थार्ड है not stable for large investigation अगर आपकी population बहुती लंबी है बहुती जादा है और आपको accurate data collect करना है तो आप कभी भी large population में accurate data को collect नहीं कर पाएंगे इसलिए sensor method कभी भी large area पे suit नहीं करता है sensor method हमेशा small size of population पर ही suit करता है तो यह third merits and de merits of sensor method तो I hope कि sensor method उसकी suitability merit and de merit आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर आपको समझ में आ गया है तो वीडियो को like and share जरूर कर दीजिए